एक कभी न खत्म होने वाली कहानी विकास का महाकाव्य। यह कहानी हमारे चारों और पहली हुई है। हर जीवित प्राणी में, हर पेड़ की पत्ती में और हर समुद्र की लहर में हमारा ग्रह जीवन से भरपूर है। हर कोने में, हर दिशा में जीवन की विविधता और सुन्दरता बिखरी हुई है। सबसे गहरे महासागरों से लेकर सबसे उचे पहाडों तक जीवन अपना रास्ता खोज ही लेता है। चाहे वह समुद्र की गहराई हो या बर्फ से ढखे पहाड, जीवन हर जगह पनपता है। लेकिन यह अविश्वसनिय विविधता रातों रात नहीं आई। यह एक धीमी और स्थिर प्रक्रिया का परिणाम है, जो समय के साथ विकसित होती रही है। यह एक महा काव्य यात्रा का परिणाम है, जो अर्बों वर्षों से बन रही है विकास। यह अधी थी, ही यात्रा हमें हमारे अतीत से जोडती है और हमारे भविश्य की दिशा दिखाती है। एक कुशल कहानिकार की तरह, विकास ने जीवन की एक जटिल टेपेस्ट्री बुनी है, जिसमें प्रत्येक धागा समय के साथ एक प्रजाति की यात्रा का प्रतिनिधित्व करता है। यह टेपेस्ट्री हमें दिखाती है कि कैसे जीवन ने समय के साथ अनुकूलन किया है। विकास बदलाव, अनुकूलन और अस्तित्व की निरंतर खोज के बारे में है। यह एक निरंतर प्रक्रिया जो कभी नहीं रुखती है। यह प्रित्वी पर हर जीव के DNA में लिखी एक कहानी है। DNA के इन छोटे-छोटे अनुओं में जीवन की पूरी कहानी छिपी हुई है। यह एक ऐसी कहानी है जो आज भी सामने आ रही है क्योंकि नई चुनोतियां और अवसर जीवन के भविश्य को आकार दे रहे हैं। जैसा कि हम जानते हैं। वैज्ञानिक हर दिन नई खोजें कर रहे हैं। जो हमें विकास की इस महाकाव्य यात्रा के बारे में और अधिक जानने में मदद करती हैं। उनके जीवित रहने की संभावना अधिक होती है। वे प्रजनन करते हैं और उन लाभ प्रद लक्षणों को अपनी संतानों को देते हैं। अंगिनत पीडियों से ये छोटे-छोटे लाभ जमा होते रहते हैं। जिससे महत्वपूर्ण परिवर्तन होते हैं। यही योग्यतम की उत्तर जीविता का सार है। ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसने प्राक्रितिक दुनिया में हमें जो अविश्वस्निय विविधता दिखाई देती हैं। उसे गढ़ा है। गिरगिट के छलावरण से लेकर शार्क के सुव्यवस्थित शरीर तक। प्रित्वी पर सभी प्रजातियों में मनुष्य सबसे अलग है। हमारी विविधता और अनुकूलन क्षमता हमें अद्वितिय बनाती है। हमारी बुद्धी मत्ता, भाशा की हमारी क्षमता और पर्यावरण को नया रूप देने की हमारी क्षमता ने हमें एक अद्वितिय विकासवादी प्रक्षेप वक्र पर स्थापित किया है। हम अपने परिवेश को बदलने और उसे अपने अनुकूल बनाने में सक्षम है। लेकिन क्या यही गुण जो हमें इंसान बनाते हैं, विकास के पाठिक्रम को भी बदल सकते हैं। क्या हम अपने ही विकास को नियंत्रित कर सकते हैं। कुछ लोगों का तर्क है कि चिकित्सा से लेकर क्रिशि तक हमारी तकनीकी प्रगती ने प्राकृतिक चयन की पकड़ को कम कर दिया है। हम बीमारियों का इलाज कर सकते हैं और फसलों की पैदावार बढ़ा सकते हैं। हमने एक ऐसी दुनिया का निर्मान किया है जहां अस्तित्व, शारिरिक शक्ती या बीमारी के प्रतिरोध पर कम निर्भर है। अब मानसिक और तकनीकी कौशल अधिक महत्वपूर्ण हो गए हैं, लेकिन नए दबाव उभर रहे हैं। ग्रह पर हमारे प्रभाव और प्रोध्योगी की के साथ हमारी बातचीत से संबंधित दबाव। जलवायू परिवर्तन, प्रदूशन और डिजिटल युग के नए चुनौतियां हमारे सामने हैं। क्या हमें नए विकासवादी दबावों का सामना कर पाएंगे। भागफोर समुद्र से आकाश तक जीवन की विविधता की टेपेस्ट्री। मनुष्य विकास के भव्य आख्यान का एक अध्याय मात्र है। जानवरों का सामराज जीवन की अविश्वसनी अनुकूलन क्षमता का प्रमान है। पक्षियों की सुंदर उडान पर विचार करें, उनके पंख वायुक्ति की ये डिजाइन का एक चमतकार हैं, जिसे सहसराब्दियों से सम्मानित किया गया है। या पानी की अंदर की दुनिया, जहां ऑंक्टोपस जैसे जीव, अपनी अलौकिक बुद्धी और आकार और रंग बदलने की क्षमता के साथ हमें विस्मित करते रहते हैं। प्रत्येक प्रजादी, सबसे छोटे कीट से लेकर सबसे बड़ी भेल तक अपने जीन के भीतर अपनी विकासवादी यात्रा का एक रिकॉर्ड रखती है। इन वन्षों का अध्ययन करके हम प्रित्वी पर सभी जीवन की अंतर संबंधता के लिए गहरी प्रशंसा प्राप्त करते हैं। भाग फाइव विकास के वाइल्ड कार्ड जीवाश्म रिकॉर्ड में आश्चर्य जीवाश्म रिकॉर्ड हमें अतीत की अनकही कहानियों को समझने का एक अनूठा अवसर प्रदान करता है। जो लंबे समय से विलुप्त जीवों और उनके द्वारा बसे हुए वातावरण की जलक पेश करता है। यह हमें उन प्राचीन पारिस्थितिक तंत्रों की जानकारी देता है। जिनमें ये जीव रहते थे और कैसे वे समय के साथ बदलते गए। दा आते हैं। लेकिन जीवाश्म रिकॉर्ड भी आश्चरियों से भरा है जो विकास की गती और दिशा के बारे में हमारी धारणाओं को चुनौती देता है। हर नई खोज हमें विकास के बारे में कुछ नया सिखाती है। और कभी-कभी ये खोजें हमारी मौजूदा समझ को पूरी तरह से बदल देती हैं। उदारण के लिए पंक वाले डाइनासोर की घोज को ही लीजे। ये खोजें हमें यह सोचने पर मजबूर करती हैं कि उडान का विकास कैसे और कब हुआ। ये जीवाश्म सरीस्रिप और पक्षियों के बीच की रेखाओं को धुंदला करते हैं जो उडान के विकास में एक आकरशक अध्याय का खुलासा करते हैं। ये हमें दिखाता है कि कैसे कुछ विशेशताएं जैसे पंक, विभिन उद्देश्यों के लिए विकसित हो सकती ह इस तरह की खोजें हमें याद दिलाती हैं कि विकास हमेशा एक रैखिक प्रगती नहीं होती है। ये एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें कई कारक शामिल होते हैं और ये हमेशा सीधी रेखा में आगे नहीं बढ़ती। झाल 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